कभी कभी दोस्तों जब हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो मन में कन्फ्यूज़न बना रहता है। जानते हैं क्या कि कपड़े का राइट साइज़ हम कैसे चूज़ करें। समस्या ऐसी ही होती है कि कपड़े का ओरिजिनल साइज़ हम कैसे चूज़ करें, क्योंकि आ, कभी हम हमें L देखने को मिलता है, कभी XL, कभी ट्रिपल XL, या फिर कभी यहाँ पर फोर XL या फिर M size, तो हम बड़ा कन्फ्यूज हम लोग हो जाते हैं। तो वही सोल्यूशन आपको दूंगा कि इसका मीनिंग क्या है, सारा कुछ अच्छे से बताऊंगा और ऐसा तरीका आपको बताऊंगा मीनिंग के साथ साथ कि उसका मेजरमेंट कितना होता है और आप अपने आप को कैसे मेजर कर पाएंगे कि हमें L लगेगा या XL लगेगा या कोई भी साइज़ लगेगा। हंड्रेड परसेंट आपसे मैं वादा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने खुद के शरीर को मापने का पूरा तरीका सीख जाएंगे और ख़ुद को मेजर करके आप यह जान पाएंगे कि हमें कौन सा साइज़ लगेगा, XL या फिर L या फिर डबल XL, और उस साइज़ करेक्ट साइज़ को आप चूज कर पाएंगे online shopping plate shopping platform पे, चाहे अमेजन हो, चाहे flipkart हो, चाहे फिर meesho हो, कोई भी ऑनलाइन प्लेटफार्म हो या myntra हो, वहाँ पे आप बिल्कुल एक्चुअल साइज़ प्राप्त कर पाएंगे। काफ़ी अच्छी वीडियो होने वाली है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो बिना किसी देरी देरी के इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं ना दोस्तों फिर कैसे कैसे क्या करना है। तो दोस्तों लाइव स्क्रीन पर हम आ चुके हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। देखिए साइज़ मेजर करना आपको बहुत अच्छे से सिखाऊंगा और यह एक बार यदि आप सीख जाते हैं तो जैसे meesho ऐप हुई, flipkart, amazon, कोई भी myntra वगैरह, ऑनलाइन शॉपिंग के आप माहिर बन जाएंगे। आइए आपको बताते हैं क्या करना है। इसके अकॉर्डिंग आपको एक एप्लीकेशन की आवश्यकता पड़ेगी। मुझे जहाँ तक उम्मीद है आप ऑलरेडी डाउनलोड किए होंगे। जैसे जो flipkart ऐप है ना, इसमें साइज़ मेजर का एक चार्ट दिया गया है, जिसकी मदद से मैं आपको बता दूंगा। तो किसी भी ऐप पे शॉपिंग करेंगे तो आप अपने आप को मेजर कर पाएंगे। तो flipkart ऐप आप डाउनलोड कर लीजिएगा और इसके चार्ट में मैं समझा रहा हूँ, उसी चार्ट से आपको समझना होगा, ठीक ना। और flipkart ये काफ़ी अच्छी बात है और किसी ऐप में चार्ट नहीं मिलता, इसी में बस मिलता है। तो जैसे यहाँ पे हम कोई प्रोडक्ट सर्च कर लेते हैं, चाहे मेंस हो चाहे वोमेंस हो। जैसे मान लीजिए हमने येलो टी शर्ट सर्च किया तो येलो टी शर्ट हमें बहुत सारे मिलेंगे, ठीक है। जैसे मैंने इस टी शर्ट पे क्लिक किया, आप लेडीज़ हैं तो लहंगा कुर्ती कुछ भी ऐसे सर्च कर सकती हैं। और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो नीचे साइज़ आता है, साइज़ के आगे लिखा रहता है साइज़ चार्ट, तो साइज़ चार्ट पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जो भी सामान आपको खरीदना है इस तरह से flipkart में आएंगे ना तो हर सामान का साइज़ चार्ट मिलता है। और आप यहाँ पर बस देखिए, मन करे तो जाके आप myntra पे खरीदिए, amazon पे खरीदिए, जहाँ मन करे खरीदिए, लेकिन यहाँ पे आप देख के समझ लीजिए, अपने आप को मेजर कर लीजिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे साइज़ दिया है S size, M size, L, XL, double XL, triple XL. सीखना तो आपको यही था भाई, ठीक है ना। आइए मैं बता रहा हूँ कैसे सीखेंगे। जैसे मान लीजिए आप अपने आप को मेजर कैसे करेंगे। यदि यहाँ पर आपका चेस्ट थर्टी सिक्स हो, ठीक है, शोल्डर सोलह हो, लेंथ मतलब लंबाई ट्वेंटी सिक्स हो, और स्लीव लेंथ एट हो, ठीक है, तो आपको कौन सा साइज़ लगेगा? यस लगेगा। यदि आपका चेस्ट थर्टी एट है, शोल्डर सत्रह है, लेंथ ट्वेंटी सेवन है, स्लीव लेंथ एट पॉइंट फाइव है, आपको साइज़ एम लगेगा। ऐसे आप L, XL, double XL, triple XL के तौर पे आप अपने आप को माप सकते हैं, अपना रियल साइज़ पता कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो आपको एक फिगर मिलेगा जहाँ पे बताया रहता है कि नेक क्या होता है, नेक कैसे नापेंगे, शोल्डर कैसे नापेंगे, चेस्ट कैसे नापेंगे, स्लीव लेंथ कैसे नापेंगे। ये पूरा पैमाना नीचे बताया जाता है एक फिगर के माध्यम से। तो यही साइज चार्ट है। इस यदि आप ऐसा करते हैं तो आप अपने आप को मेजर कर पाएंगे। और आपको मैं थोड़ा सा फुल फॉर्म भी समझाना चाहूँगा। जैसे यस का मतलब होता है स्मॉल, एम का मतलब होता है मीडियम, एल का मतलब होता है लॉन्ग, XL का मतलब होता है extra long, double XL XL का मतलब होता है एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लॉन्ग और ट्रिपल XL का मतलब होता है एक्स्ट्रा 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 लार्ज, ठीक ना। तो इस तरह से दोस्तों इसका फुल फॉर्म मैंने बताया और ऐसे आप अपने आप को मेजर कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बाकी कहीं कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मैं रिप्लाई सबको देता हूं, आपको भी दूंगा। और मिलेंगे हम किसी और वीडियो में, तब तक के लिए मेरे प्यारे मित्रों आप लोग अपना अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, जय माता दी फ्रेंड्स, बाय बाय दोस्तों।